हे नमस्कार दोस्तों, मैं दीपक कुमार स्वागत करता हूं आप सभी का आपकी अपने ही चैनल invest For Wealth पे। चल देखते हैं कल मार्केट में क्या मूव हो सकता है। वीडियो में आगे बढ़ेंगे, आगे बढ़ने से पहले चैनल को नहीं किया सब्सक्राइब तो कर लीजिएगा। अभी अगर हम बात करें यहाँ पे banknifty का चार्ट है और पिछले हम देखेंगे अगर लास्ट हमारा जो यहाँ पे लो क्रिएट किया था banknifty ने 26 अक्टूबर को क्लोज क्रिएट किया था और आज है सेकेंड नवंबर। बट यहाँ से अगर हम प्राइस एक्शन को समझने की कोशिश करेंगे तो मार्केट प्राइस एक्शन कुछ इस तरह का बिल्ड कर रहा है। यहाँ पे आप देख रहे हो ये एक इसने हायर हाई क्रिएट किया है, उसके बाद ये हाई को ब्रेक नहीं कर पाया है, इस हाई के आसपास ही खड़ा है। लेकिन इसके जो लोज हैं वो कहीं ना कहीं आप देखिए ये लो, ये लो और ये लो, लो शिफ्ट होते चले जा रहे हैं। This is the kind of ascending pattern. अगर मैं इसको रिमूव करूं तो आप देखोगे ये यहाँ पे इसको भी हटा देता हूँ और ये यहाँ पे अगर आप देखोगे ये लाइन को आप कंसीडर करना, इस वाले लाइन को आप भूल जाओ तो यहाँ पे आप देखोगे this is the ascending pattern, जो कि बाजार ऊपर की तरफ यहाँ पे नैरो होता चला जा रहा है। अब जिस तरफ भी यहाँ से ये ब्रेकआउट करेगा उस तरफ का मूव कर सकता है, चाहे यहाँ पे ऊपर की तरफ ब्रेकआउट कर दे या यहाँ पे नीचे की तरफ कर दे। नीचे की तरफ फिर भी हमें हमारे पास मल्टीपल हर्डल्स रहने वाले हैं, बट ऊपर की तरफ ब्रेकआउट किया तो एक अच्छा खासा मोमेंटम हमें देखने को मिल सकता है। तो ये हमारा प्लानिंग रहेगा मार्केट में। अभी हम अगर इसको वन डे के टाइम फ्रेम पे एक बार लेकर चलें और कुछ समझने की कोशिश करें तो बहुत सारी चीज़ें यहाँ पे हैं। यहाँ पे अगर आप चेक करोगे मार्केट ने बहुत अच्छे तरीके से नीचे की तरफ आया, यहाँ से फॉलो कर, बल्कि टॉप से ही एक प्राइस एक्शन बिल्ड किया है मार्केट ने। अभी अगर हम देखेंगे यहाँ पे रिट्रेसमेंट लेने की कोशिश कर रहा है, लेकिन जो रिट्रेसमेंट आया है वो उस हिसाब से बहुत ज़्यादा शानदार नहीं आया है। रिट्रेसमेंट लेने के बाद मार्केट नीचे की तरफ आया, अगेन आज थोड़ा सा ऊपर की तरफ हमें जाता हुआ मिल रहा है। तो वन डे के टाइम फ्रेम पे भी एक प्राइस एक्शन बिल्ड कर रहा है, बट फोर आवर के टाइम फ्रेम पे आपको एक पिक्चर समझाने की कोशिश करूँगा। मैं लाइव में भी समझाया था, अगर आप लाइव में आते हो तो फोर आवर के टाइम फ्रेम पे अगर आप ये ऑल ओवर मैं पूछूं आपसे, यहाँ से लेकर ये फोर आवर का टाइम फ्रेम है, मार्केट में क्या सिनेरियो बना है यहाँ से लेकर, ये देखिए यहाँ से लेकर ये मार्च है, मार्च से लेकर यहाँ तक मार्केट लगातार अपसाइड पे मूव कर रहा था, यहाँ से लेकर यहाँ तक। अभी यहाँ पे क्या कंडीशन बना मार्केट में, मार्केट एक कंसोलिडेशन का ब्रेकडाउन किया। ये देखिए पूरा कंसोलिडेशन है। यहाँ पे अगर आप चेक करोगे बड़े प्यार से ये वाला एरिया, तो यहाँ पे मार्केट रुका, यहाँ पे प्राइस एक्शन का ब्रेक किया इस, और फिर से यहाँ पे वॉलेटिलिटी क्रिएट करके इसको ब्रेक करके इसको रिटेस्ट कर दिया है। तो अभी हमारे पास मल्टीपल सिनेरियोज हैं, मल्टीपल चीज़ें हैं। मार्केट कंटिन्यूशन बेरिश भी कर सकता है और मार्केट बुलिश भी हो सकता है। यहाँ से छोटे टाइम फ्रेम में दर्शा रहा है। यहाँ पे मार्केट ने बहुत अच्छा खासा टाइम स्पेंड किया है और इसके नीचे आके रिटेस्ट कर दिया है। अभी फिफ्टीन मिनट के टाइम फ्रेम पे अगेन आ जाते हैं। हमारा प्लानिंग क्या रहेगा लॉन्ग टर्म में, थोड़ा सा लंबे समय के लिए हमने हमें समझ में आ गया कि हम क्या कर सकते हैं। ये हमारे लिए एक इंपॉर्टेंट एरिया रहने वाला है जो कि four three four zero zero का रहने वाला है, अप्रॉक्स forty three thousand four hundred का।
बट अगर मार्केट इस लेवल के ऊपर निकल नहीं पा रहा है, जब तक हम थोड़ा सा क्वांटिटी कम रखेंगे या अब ट्रेडिंग बहुत कम क्वांटिटी में रिस्क मैनेजमेंट करते हुए करेंगे, इसके ऊपर निकल गया तभी हम बढ़िया करेंगे, क्योंकि यहाँ पे वॉलेटिलिटी क्रिएट करेगा। आप बाइंग के लिए जाओगे सेलिंग आएगा, सेलिंग के लिए जाओगे बाइंग आएगा, इस तरह का सिनेरियो रहेगा, जो कि आज का दिन भी हमें देखने को मिला है। लास्ट डे भी या कुछ इस तरह का सिनेरियो हुआ था। ये सेकंड नवंबर या आज का दिन है, मार्केट ऊपर की तरफ गया, खुला भी गया पापा और ऊपर की तरफ भी गया, वहाँ से एक शार्प सेलिंग हुई है और उसके बाद देखिए सारा दिन एक साइडवेज मोमेंटम में रह गया है। अभी दो तीन चीज़ें यहाँ पे हैं करने वाली, अगर हम कल के दिन के लिए प्लान करना चाह रहे हैं तो यहाँ पे मार्केट ने गोल्डन रेशियो को हिट कर दिया है, this is the golden ratio. तो हम क्या करेंगे बाइंग करने के लिए कि यहाँ पे लेवल मार्क करेंगे, और अगर कल मार्केट फ्लैट खुल रहा है या थोड़ा बहुत गैप डाउन खुल रहा है, खुलने के बाद इस लेवल को forty three thousand eighty six rupees को ब्रेकआउट कर रहा है, तो हम एक बाइंग साइड के लिए प्लानिंग कर सकते हैं। ये ऊपरी स्तरों को यहाँ पे कहीं टेस्ट करने आता हुआ हमें मिल सकता है, कुछ यहाँ पे, यहाँ पे कहीं टेस्ट करने आता हुआ हमें मिल सकता है। तो ये हमारा प्लानिंग रहेगा कल के लिए। 200 पॉइंट अप्रॉक्स अप्रॉक्स है, जो कि बहुत अच्छा है। सेलिंग हम किस प्लान में करेंगे, सेलिंग थोड़ा सा हम अवॉइड करेंगे। अगर मार्केट मान लीजिए फ्लैट खुला है, फ्लैट खोल के यहाँ पे मल्टीपल टाइम हिट कर रहा है, इसको ब्रेक नहीं कर रहा है, तो हम थोड़ा सा वेट करेंगे, फिर यहाँ पे ना साइडवेज होगा। उसके बाद जब ये ट्रेंड लाइन ब्रेक डाउन करेगा उस साइड पे, उस टाइम पे हम यहाँ पे सेलिंग साइड में प्लान करेंगे, अदरवाइज अभी थोड़ा सा हम रुकेंगे, अवॉइड करेंगे, राइट। ये हमारा सिनेरियो रहने वाला है banknifty में। वहीं अगर हम nifty की बात करेंगे, रिमूव ऑल ड्राइंग, कल सेंसेक्स की expiry और कल थर्सडे का दिन भी है, याद रखिएगा, भूलिएगा मत। थर्सडे नहीं सॉरी फ्राइडे का दिन है, याद रखिएगा, भूलिएगा मत। इस दिन थोड़ा सा मार्केट आपको साइडवेज ही मिलता है। यहाँ पे nifty में बहुत अच्छा खासा लेवल का ब्रेकडाउन हुआ है, सेम वही सिनेरियो रीटेस्ट हो चुका है। अभी यहाँ पे देखिए बड़े ध्यान से अगर आप देखोगे एक हायर लो क्रिएट कर दिया है, हायर लो क्रिएट कर दिया। हायर हाई क्रिएट करने के लिए इसको ये ब्रेक करना पड़ेगा। 19,240 का लेवल अगर ब्रेकडाउन कर ब्रेकआउट कर रहा है तो एक अच्छा खासा मोमेंटम हमें आने वाले दिनों में देखने को मिलने वाला है। फिलहाल की घड़ी क्या प्लान है हमारा या हम क्या कर सकते हैं, बहुत दिनों से मल्टीपल टाइम से ये वाला रेंज पूरा बनाया है जो कि ब्रेकआउट नहीं कर रहा है। यहाँ पे देखिए इसके ऊपर ओपन हुआ था लेकिन open is equal to high खुलते ही गिर गया है। तो ये वाले एरिया की अगर ऊपर निकल रहा है 19,170 टू 180 का लेवल, इसके ऊपर हम एक प्लान कर सकते हैं बाइंग साइड के लिए। इमीडिएट लेवल पे सेलिंग भी बन रही है, सीधा आज यहाँ से बाइंग आया है। अगर इस रेंज को ब्रेक डाउन ये कर दे रहा है तो हम एक सेलिंग साइड में प्लान कर लेंगे कि this is the resistance area, यहाँ से फॉल किया वही रेजिस्टेंस बिकम सपोर्ट, वहीं जब यहाँ सपोर्ट बन गया है। तो अभी अगर इसके लेवल के नीचे निकलेगा तो हम सेल करेंगे, अदरवाइज हम कुछ नहीं करेंगे। कल सेंसेक्स का expiry है, सेंसेक्स और nifty का चार्ट तकरीबन सेम होता है, तो एग्जैक्टली सेम सिनेरियो आपको मिलने वाला है। अगर इसके बीच में खुला तो वोलेटिलिटी प्लस साइडवेज मिलने वाला है आपको, तो थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। लगा लेते हैं यहाँ पे एक बार सेंसेक्स भी, अगर यहाँ पे लगा हुआ है तो ठीक है, अदरवाइज मैं यहाँ पे डायरेक्ट लिख लूँगा सेंसेक्स।
ठीक है, अब सेंसेक्स में अगर हम बात करेंगे, यहाँ पे सेंसेक्स का इंडेक्स हम ढूंढने की कोशिश कर रहे हैं और यहाँ पे इंडाइसिस में आ जाते हैं थोड़ा सा आराम से। मैं ये देखिए फर्स्ट वाले पे मिल गया हमें बीएसई इंडेक्स, और सेम वही सिनेरियो इसमें भी है जो nifty में हमने डिस्कस किया। ये वाला एरिया, यहाँ पे ये वाला एरिया अगर इसके बीच में खुल रहा है तो साइडवेज उम्मीद करेंगे हम और वेट करेंगे। सेकंड हाफ में किधर भी ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन किया, एक बढ़िया प्रॉफिट आपको ज़ीरो हीरो में मिल जाएगा। होप करता हूँ वीडियो आपको अच्छा लगा है। स्टॉक्स के नाम लिख दीजिएगा जैसे रोज़ बोलता हूँ मैं। अगर वीडियो अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिए। मिलते हैं किसी और वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद जय भारत। हाँ, रिसेंटली मैंने दो वीडियोस अपलोड किए हैं, चेक करिएगा चैनल पे और वॉच जरूर कीजिएगा।